सभी को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Learn and Fun पे, जहां पे टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। और आज हमारा classification of elements का लेक्चर नंबर थ्री है। लेक्चर नंबर थ्री में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? लेक्चर नंबर थ्री में हम लोग पढ़ने वाले हैं लेफ्ट टू राइट और टॉप टू बॉटम एक periodic table में Trends क्या होते हैं, एक periodic table में लेफ्ट टू राइट और टॉप टू बॉटम कैसे चीजें जो हैं वो वेरी करती हैं, ये हमें आज के लेक्चर में पढ़ना है। अब ये जो लेक्चर है वो आपको शायद पता होगा, आपने टेंथ क्लास में भी एग्जैक्टली सेम पढ़ा हुआ है। तो इस लेक्चर के आगे जो मैं वही वीडियो को कंटिन्यू एडिट पे लगा रहा हूँ ताकि वो आप लेक्चर देख लो, because tenth में हम उसको ज़्यादा डिटेल में भी पढ़ाते हैं और ऑब्वियस बात है मैं डबल मेहनत क्यों करूं, आपको तो चीज़ समझने से मतलब है। तो इसके आगे हम लोग वो लेक्चर लगा रहे हैं जो कि हमारा लेक्चर नंबर थ्री होगा, जहां पे हम लोग लेफ्ट टू राइट और टॉप टू बॉटम Trends के बारे में बात करेंगे कि भैया कैसे पता लगाते हैं पीरियड, क्योंकि वो आसान है। फिर हम पता लगा लेंगे ग्रुप, ठीक है। पहले बात कर लेते हैं पीरियड की। तो पीरियड कैसे पता लगाएं? लिखा हुआ है the number of shells in any atom of the element is equal to period of the element. यानी अगर मुझे किसी का पीरियड पता लगाना है तो पीरियड पता लगाने के लिए मुझे पता होना चाहिए कि उसके अंदर कितने नंबर ऑफ शेल्स हैं, क्योंकि जितने उसके पास शेल्स होंगे वो ही उसका पीरियड होगा। मैं आपको यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स देता हूं। एग्जाम्पल के तौर पे मान लेते हैं सोडियम। अब सोडियम के पास ग्यारह इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। उस हिसाब से अगर मैं इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करता हूं तो टू एट वन आ जाएगा। अब अगर आप देखें तो यहाँ पे आपको नंबर ऑफ शेल्स जो हैं वो तीन मिलेंगे, के एल एम, इसीलिए इसका जो पीरियड है वो भी थर्ड है। आओ चेक कर लें, सोडियम थर्ड पीरियड में बैठा हुआ है, आप देख सकते हैं। ऐसे ही अगर मैं बात करूं किसी और एग्जांपल की, let us suppose मैं बात कर लूं यहाँ पे कैल्शियम की, तो कैल्शियम के पास ट्वेंटी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उस हिसाब से two eight eight two K L M N में टू एट एट टू बीस इलेक्ट्रॉन्स आ गए। इसका मतलब इसके पास जो नंबर ऑफ शेल्स हैं वो चार हैं। अब अगर नंबर ऑफ शेल्स चार हैं तो फिर उस हिसाब से इसका जो पीरियड हो गया वो भी फोर्थ हो गया, क्योंकि हमने आज ही बात की जब हम दोस्ती कर रहे थे periodic table के साथ कि जो पीरियड है वो सेम रहता है जब आपका क्या सेम होता है, शेल्स। और जो अब हमने पढ़ लिया जो आपका क्या होता है, शेल का नंबर, कितने शेल्स आपके पास हैं, वही आपका पीरियड होता है। ऐसे कोई भी कोई भी एलिमेंट के बारे में, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम हीलियम के बारे में बात कर लें जिसके पास दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इसके पास के में दो इलेक्ट्रॉन आ गए, तो इसके पास नंबर ऑफ शेल्स कितने हैं, तो नंबर ऑफ शेल्स हमारे पास एक है, उस हिसाब से इसका जो पीरियड हो गया वो भी फर्स्ट हो गया। और एक बार चेक कर लें, जैसे कि हमने बात की थी अभी थोड़ी देर पहले कैल्शियम, कैल्शियम हमने बात की कि वो फोर्थ पीरियड का होना चाहिए क्योंकि उसके बाद चार शेल्स हैं। अब आप चेक करो तो फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, देखो फोर्थ में बैठा हुआ है, ऐसे ही हीलियम फर्स्ट में बैठा हुआ है, तो ऐसे ही हम लोग बात कर सकते हैं। अगेन आपको एग्जाम में अगर आएगा तो एक से बीस के एलिमेंट या हद से ज़्यादा तीस एलिमेंट्स के बीच में आएगा, और आपको एटॉमिक नंबर याद करना चाहिए मेरे हिसाब से थर्टी तक। नाइन्थ में हम लोगों ने ट्वेंटी तक या एटीन तक याद किया था, बट आपको उसे थर्टी तक अब लेके जाना चाहिए, थर्टी तक अब उसे याद करना चाहिए, ठीक है ना। क्योंकि बट अगेन कहीं स्कूल में टीचर्स कहते हैं कि एटॉमिक नंबर गिवन आएगा, कहीं कहते हैं नहीं आएगा, तो बेटा मेरे हिसाब से ऑन अ सेफर साइड बीस तक तो आपको याद ही है, दस और याद करके उसको तीस तक ले जाएं, ठीक है। तो इस तरीके से हम पता लगा सकते हैं कि किसी का क्या पीरियड है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करो, जितने शेल्स आएंगे वही उसका क्या हो जाएगा पीरियड। अब अगर बात करें हम लोग ग्रुप की, तो ग्रुप पता लगाया जाता है वैलेंस इलेक्ट्रॉन से। पीरियड पता लगाने के लिए हमने ये देखा कि आपके पास कितने शेल्स हैं, लेकिन ग्रुप पता लगाने के लिए हम लोग पता लगाते हैं कि भाई आपके पास कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं। जिनको नहीं पता उनको बता दूं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स का मतलब होता है number of electrons in outermost shell. अगर नहीं पता तो, है ना, वैसे तो पता होना चाहिए, हम लोग टेंथ में हैं, लेकिन वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स का मतलब होता है number of electrons in outermost shell. Last वाले शेल में, आउटर मोस्ट शेल में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, आते हैं, आ रखे हैं, इन्हें कहा जाता है वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स। डन है जी। अब वैलेंस इलेक्ट्रॉन अगर आपके पास एक हुए तो आपका जो ग्रुप होगा वो फर्स्ट हो जाएगा। अगर आपके पास नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन एक हुआ, अभी एग्जांपल दे रहा हूं, तो आपका ग्रुप फर्स्ट हो जाएगा। अगर आपके पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन दो हुए तो आपका ग्रुप सेकंड हो जाएगा। लेकिन अगर आपके पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन तीन हुए तो थर्टींथ हो जाएगा। यानी फर्स्ट वाले के लिए तो फर्स्ट है, सेकंड वाले के लिए तो सेकंड है, लेकिन अगर इलेक्ट्रॉन दो से ज्यादा हो रहे हैं तो आपको उसके अंदर दस ऐड करना है। अभी मैं आपको ये कैसे समझाऊं, समझा तो नहीं सकता, अभी आपको समझ में आएगा नहीं, थोड़ा सा इतना बात ले सकते हैं कि जब हम फर्स्ट पे होते हैं और सेकंड पे होते हैं तब तक ठीक है, लेकिन यहाँ पे दस ग्रुप्स का गैप है, इनके बारे में हमें पढ़ाई नहीं करनी है, इसीलिए आप सीधा यहाँ पे अगर देखो, अगर आप थर्ड शेल तक, थर्ड पीरियड की अगर बात करें, थर्ड पीरियड में ये लोग नहीं आते हैं, तो सीधा ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, सीधा सेकंड के बाद छलांग लगती है थर्टीन पे, इसलिए दस ऐड करते हैं, बट अभी हम उसको छोड़ देते हैं कि हम दस ऐड क्यों कर रहे हैं। बेसिक बेसिक मैंने बता दिया कि अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन तीन हुए तो दस ऐड करके थर्टीन आ जाएगा, अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार हुए तो फोर्टीन आ जाएगा, अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन पांच हुए तो फिफ्टींथ आ जाएगा, सिक्स हुए तो सिक्सटीन, सेवनटीन, और ऐसे ही एटीन्थ आ जाएगा। तो जितने भी आपके पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं उतने ही आपके ग्रुप हो जाएगा पर फर्स्ट और सेकंड के लिए। लेकिन अगर उसके आगे की बात करें तो आपको 10-10 उसके अंदर क्या कर देने हैं ऐड। तीन है तो थर्टीन हो जाएगा, फोर है तो फोर्टीन हो जाएगा, फिफ्थ है तो फिफ्टींथ, ऐसे ही एट है तो एटीन्थ हो जाएगा। यानी जब तक एक या दो इलेक्ट्रॉन है तब तक वही आपका ग्रुप है, लेकिन अगर दो से ज्यादा आपके वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हो रहे हैं, वैलेंस आठ से ज्यादा वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो नहीं सकते, दो से ज्यादा अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हो रहे हैं तो आपको दस ऐड कर देना है। कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पे अगर हम लोग बच्चों ले लें तो जैसे कि बात कर लेते हैं यहाँ पे हम लोग फास्फोरस की। फास्फोरस के पास 15 इलेक्ट्रॉन्स आते हैं टोटल, तो के एल एम के हिसाब से टू एट फाइव, तो लास्ट वाले शेल में इसके फाइव इलेक्ट्रॉन्स हो गए। अब अगर मुझे इसका ग्रुप पता लगाना है, अगर एक इलेक्ट्रॉन होता तो फर्स्ट ग्रुप होता, दो हैं तो सेकंड ग्रुप, लेकिन यहाँ तो पांच हैं तो हमें पांच के अंदर दस ऐड करना है, तो कुल मिला के हमारे पास फिफ्टींथ ग्रुप आ जाएगा। लेकिन अगर चेक करें कि क्या फिफ्टींथ ग्रुप में ये बैठा हुआ है, तो फिफ्टींथ ग्रुप हमारा ये होता है। अब आप देखो तो आपको यहाँ पे फास्फोरस मिल जाएगा, यानी कि ग्रुप हमने सही पता लगाया है। ऐसे ही अगर हम लोग मान लो बात कर लेते हैं नियॉन की, नियॉन के पास दस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और उस हिसाब से बात करें तो के एल यानी कि टू एट। अब इसके पास अगर लास्ट वाले शेल में आठ इलेक्ट्रॉन आ गए हैं तो ग्रुप पता लगाने के लिए इसमें आठ के अंदर दस अगर हम लोग ऐड कर दें बच्चों तो एटीन्थ हमारे पास क्या आ जाएगा ग्रुप। ऐसे ही अगर हम लोग बात कर लें लेट अस सपोज बेरिलियम की, अब हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, बेरिलियम, चार इलेक्ट्रॉन कुल मिला के इसके पास हैं, उस हिसाब से इसकी कॉन्फ़िगरेशन करें तो टू टू आ गई, लास्ट वाले शेल में दो आ गए, और जब दो आएंगे तो वही आपका ग्रुप हो जाएगा, यानी कि सेकंड इसका ग्रुप हो जाएगा। आओ एक बार चेक कर लेते हैं नियॉन को और बेरिलियम को। नियॉन पे हमने बोला कि आपका अठारहवां ग्रुप होना चाहिए, बिल्कुल ठीक है, और बेरिलियम में हमने बोला सेकंड होना चाहिए, जो कि बिल्कुल ठीक है। लेकिन ये जो पढ़ाई है वो सिर्फ वैलिड है एक से बीस एलिमेंट्स के लिए, ठीक है ना, उसके ऊपर के लिए पढ़ाई अलग हो जाती है, वो आपको इलेवेंथ में पढ़नी है। बट मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, देखते हैं कितने होशियार बच्चे इसका आंसर देते हैं, कितने बच्चे क्लास को ढंग से देख रहे हैं, क्योंकि मैं ये टाइम चेक करूंगा। ये वीडियो लगभग लगभग अगेन हो गई है थर्टी एट मिनट्स के आसपास की शायद, तो मैं उसी पे जाके चेक करूँ कौन उसी वक्त खटाक से आंसर दे रहा है, मजा तब आएगा ना। हाँ, क्वेश्चन है कि आप ढंग से अगर चेक करें, एक से बीस एलिमेंट्स की मैं बात कर रहा हूं, उसके आगे हमें ये पर्पल पे तो जाना ही नहीं है ना यार, आप मुझे बताओ क्या ऐसा कोई एलिमेंट है जो ये वाला क्राइटेरिया फॉलो नहीं कर रहा ग्रुप पता लगाने का, कि अगर फर्स्ट हुआ तो फर्स्ट, सेकंड हुआ तो सेकंड, थर्ड हुआ तो थर्टीन, ये जो क्राइटेरिया है ये फॉलो कर रहा है, ये कर रहा है, ये कर रहा है, सारे करते हैं, लेकिन एक एलिमेंट ऐसा है जो नहीं कर रहा है। ऐसा कौन सा एलिमेंट है कमेंट सेक्शन में बताओ जल्दी से। ऐसा कौन सा एलिमेंट है जो ऐसा करता है, मतलब ये वाला क्राइटेरिया फॉलो नहीं करता है। Okay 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 okay, दे दिया आंसर, डन है जी, डन है। आओ भाई चेक करें ऐसा कौन सा एलिमेंट है। तो मैं यहां पे नोट का पॉइंट लिखूं, कहां पे लिखूं, यहां पे लिख देता हूं, है ना भाई। नोट का पॉइंट यहां पे लिख देते हैं कि भाई helium is an exception. Helium एक एक्सेप्शन है, क्यों? क्योंकि इसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन तो दो हैं, लेकिन इसका जो ग्रुप है वो 18 है। इसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन तो दो हैं, लेकिन इसका ग्रुप 18 है। यार हीलियम के पास कितने इलेक्ट्रॉन हैं? दो। अब उसके हिसाब से अगर बात करें तो इसको सेकंड ग्रुप में आना चाहिए था, क्योंकि हमने बात की है कि भाई जित अगर दो हैं तो ग्रुप क्या होना चाहिए, सेकंड, ले जैसे कि बेरिलियम में था। लेकिन यार हीलियम के साथ एक्सेप्शन है। हीलियम इकलौता ऐसा सब्सटेंस है एक से बीस में जो जिसके पास हैं तो दो इलेक्ट्रॉन्स, लेकिन उसको सेकंड ग्रुप में हमने नहीं डाला है, उसको हमने डाला है 18 में। अब कारण क्या है? कारण यह है कि भले ही इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मैच होती हो सेकंड ग्रुप से, भले ही इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मैच होती हो सेकंड ग्रुप से, लेकिन इसकी प्रॉपर्टीज किससे मैच होती हैं, इसकी सारी की सारी प्रॉपर्टीज किससे मैच होती हैं? तो आंसर है मैच होती हैं 18 से। ये नोबल गैस है यार, नियॉन, आर्गन, क्रिप्टॉन, ये सब नोबल गैसेज हैं। तो इन इसकी जो प्रॉपर्टीज हैं वो किससे मैच हो रही हैं? तो आंसर है नोबल गैसेस से मैच हो रही हैं। और अगर नोबल गैसेस से मैच हो रही हैं तो आप समझो ना, इसको नोबल गैस के ऊपर रखेंगे ना, सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के बिहाफ पे उसको वहां नहीं रख देंगे, ठीक है ना। बाकी सारी प्रॉपर्टीज की मैच हो रही हैं नोबल गैसेस से, तो हमने इसको, आप कह सकते हो ये एक पीरियोडिक मॉडर्न periodic table की लिमिटेशन है, ऐसा कह लो, है ना। बट ठीक है, अभी के लिए हमने ये एक्सेप्शन पढ़ा, ठीक है। अब एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आते हैं इसके ऊपर, तो एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं कि आपको एक एलिमेंट दे देंगे और बोलेंगे कि इसका ग्रुप पता लगाओ और इसका पीरियड पता लगाओ। हमारे पास यहाँ पे चार पार्ट्स हैं, ठीक है जी। तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड मैं यहाँ पे कर रहा हूं। उसके बाद, करने के बाद आप फोर्थ पार्ट करके कमेंट सेक्शन पे उसका आंसर लिख देंगे, ठीक है बच्चों। मैं चेक करूंगा किस किस ने सही दिया। आओ सल्फर के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहली बात, सल्फर के पास टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने होते हैं? 16।
हमें क्या बोला गया, give position of following element. Position का मतलब है कि हमें एलिमेंट का ग्रुप और हमें एलिमेंट का पीरियड बताना है। periodic table में पोजीशन का मतलब होता है कि हमें उसका ग्रुप और हमें उसका पीरियड बताना है। तो give position of following elements in periodic table. पहला कौन है बच्चों? सल्फर है। आओ सल्फर का ग्रुप और पीरियड पता लगाते हैं। उसके लिए हमें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करनी होगी, बिना इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के तो कुछ भी नहीं होगा। अब 16 इलेक्ट्रॉन है तो 2 8 6। सबसे पहले अगर हम देखें तो इनके पास जो शेल्स आए वो 3 आए। अगर इनके पास शेल्स 3 आ गए तो इसका जो पीरियड हो गया वो हो गया थर्ड। तो भाई पीरियड तो हो गया थर्ड, पीरियड तो हमने पता लगा दिया। अब अगर बात करें ग्रुप की तो इसके आउटर मोस्ट में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? 6 हैं। 6 में हमें 10 ऐड करना होगा तो हमारे पास सिक्सटीन्थ क्या आ जाएगा ग्रुप। इसका मतलब है भाई कि जो सल्फर है वो सिक्सटीन्थ ग्रुप में और थर्ड पीरियड में बैठा हुआ है। आप चाहें तो चेक कर लें, ठीक है जी। इसके बाद नियॉन के बारे में अगर बात कर लें तो इसके पास अभी बात थी कितनी वह तो 10 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो के एल 2 8, तो शेल्स इसके पास कितने आ गए भाई? 2 आ गए। इसका मतलब है इसका जो पीरियड हो गया वो हो गया सेकंड, इसका जो पीरियड हो गया वो हो गया सेकंड। ओके, अब अगर बात करें ग्रुप की तो इसके आउटर मोस्ट में 10 इलेक्ट्रॉन्स हैं, ओ सॉरी आउटर मोस्ट में 8 इलेक्ट्रॉन्स हैं। 8 में अगर हम 10 ऐड करें तो कितना हो जाएगा? एटीन्थ इसका ग्रुप हो जाएगा, है ना। बिल्कुल ऐसे अगर बच्चों ऑक्सीजन के बारे में बात कर लें तो ऑक्सीजन के पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स 8 होते हैं, उस हिसाब से इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गई 2 6, दो शेल्स आ गए इसके पास, नंबर ऑफ शेल्स कितने आ गए? 2। उस हिसाब से इसका जो पीरियड आ जाएगा हमारे पास, उसके हिसाब से इसका जो पीरियड आ जाएगा हमारे पास वो आ जाएगा सेकेंड। लेकिन अगर हम ग्रुप की बात करें तो इसके आउटर मोस्ट में 6 इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो 6 में 10 ऐड कर देंगे तो सिक्सटीन्थ हमारे पास पीरियड आ जाएगा। तो इस हिसाब से हम लोग बात कर सकते हैं। एंड पोटेशियम आपको अभी करना है, जल्दी से कमेंट सेक्शन पे इसका आंसर लेके खटाक से, फिर मैच भी कर लेंगे, खत्म करेंगे और क्या। हाँ चलिए, तो बच्चों इसके बाद पोटेशियम की अगर हम लोग बात कर लें, पोटेशियम, तो पोटेशियम के पास कुल मिला के कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं बच्चों? 19 इलेक्ट्रॉन्स हैं। उस हिसाब से के एल एम की अगर हम लोग बात कर लें तो 2 8 9, ओहो क्या कर रहा हूं मैं, कॉफी पी के आनी पड़ेगी मुझे लग रहा है यार।
ओहो, कौन से नशे हैं ये? के एल एम, बेटा इसके पास टोटल एन में कितने इलेक्ट्रॉन्स आ गए? एक। इस हिसाब से इसके पास शेल्स कितने हो गए भाई? तो शेल्स हो गए इसके पास एक दो तीन चार, चार इसके पास शेल्स हो गए, जिसका मतलब है इसका जो पीरियड हो गया वो हो गया फोर्थ। ठीक है, ग्रुप की बात करें तो एक इलेक्ट्रॉन है तो फर्स्ट ही इसका ग्रुप हो गया। I hope आप सबने सही किया हो। ठीक है जी, तो ये हुआ हमारा पोटेशियम। तो अल्टीमेटली यहाँ पे हमने सीख लिया कि कैसे हम लोग ग्रुप्स और पीरियड जो है वो पता लगा सकते हैं, किसी भी एलिमेंट का ग्रुप और किसी भी एलिमेंट का पीरियड कैसे पता लगाया जा सकता है एक मॉडर्न periodic table में। कोई भी आ सकता है। अब आप प्लीज ये मत बोलना सर टिन के टिन आ गए तो क्या करेंगे, सर पिन आ गए तो क्या करेंगे, मिन आ गए तो क्या करेंगे, ऐसे कुछ भी थोड़ी आ जाएगा। एक से अठारह, एक से बीस ही आएगा, क्यों आएगा कुछ और? बाकी की तो पढ़ाई अलग है, इसके बारे में तो आप जानते ही नहीं और इनको तो भूल ही जाओ, तो वो क्यों आएगा? ऐसे थोड़ी आ जाएगा, कोई इररिलेवेंट सा सवाल वो क्या, क्या ठीक है बेटा, ध्यान सुनो, ठीक है। तो हम यहाँ पे ये पढ़ चुके हैं कैसे किसी एलिमेंट की हम पोजीशन को, किसके ग्रुप को और इसके पीरियड को एक मॉडर्न टेबल में पता लगा सकते हैं। मेरे हिसाब से यहाँ तक कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये है ट्रेंड्स ऑफ, अच्छा ये तो हम पढ़ेंगे अभी, लेकिन ये हमने पोजीशन पता लगा ली है। ओके बच्चों, कोई सवाल बच्चों? ठीक है जी, आगे बढ़े क्योंकि एकदम से हम एकदम फ्रेश एकदम नए टॉपिक की तरफ बढ़ जाएंगे इसके बाद। ओके, तो ये हमारे पास हुआ क्या कि कैसे पता लगाएं position of element in periodic table. अब मेनली यहां से हमारी पढ़ाई जो है वो वो वाली शुरू हो जाती है जहां पे एग्जाम में बड़े-बड़े आपको क्वेश्चन मिलेंगे। अभी तो ऐसा नहीं है अभी पढ़ाई काम नहीं है, वो यार पढ़ लिया, बेसिक तो आना ही है, लेकिन वहां से एक नंबर का क्वेश्चन ऐसा बन जाता है। लेकिन अब यहां पे अगर बात करें तो हमें मेन जो क्वेश्चंस आएंगे वो इधर से आएंगे, मेन क्वेश्चन यहां से आएंगे। ठीक है बेटा। अच्छा, periodic classification आज हम खत्म करके अगला जो लेक्चर हम लोग लेने वाले हैं उसमें मैं इलेक्ट्रिसिटी के न्यूमेरिकल्स कराने वाला हूं। शायद वो मैं क्लास संडे को एक्स्ट्रा ले लूंगा, मैं बता दूंगा, कम्युनिटी पोस्ट वगैरह आ जाएगा, आप देख लेना। और फिर उसके बाद हम एक एक्स्ट्रा क्लास ले लेंगे, इसके ऊपर एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, यानी साथ साथ बच्चों रिवीजन भी होती चली जाएगी। मैंने कहा था पूरा ट्यूशन वाला मजा आने वाला है आपको। चलिए बच्चों, लेकिन अब का टॉपिक क्या है? अब हमारे पास है trends of modern periodic table. Trends का मतलब क्या होता है बच्चों?
Trends का मतलब होता है कि क्या-क्या चीजें फॉलो हो रही हैं। ये, ये वाले ट्रेंड्स नहीं है कच्चा बदा <laughs> क्या यार, मैं मुझे, मुझे लगता है मुझे इंस्टाग्राम चलाना बंद करना पड़ेगा, मैं बहुत फिल्मी होता जा रहा हूँ। <laughs> ये कच्चा, हाँ तो बेटा ये वाले ट्रेंड नहीं है इंस्टाग्राम पे, ये कच्चा बादाम चल गया या कोई और। बेटा ये वाले ट्रेंड है कि लेफ्ट टू राइट जाएँगे तो प्रॉपर्टीज कैसे चेंज होंगी, टॉप टू बॉटम आएँगे तो प्रॉपर्टीज कैसे चेंज होंगी। पहले हम लोग पढ़ेंगे लेफ्ट टू राइट, और मेरे यकीन माने अगर आपने लेफ्ट टू राइट वाले ट्रेंड ढंग से पढ़ लिए तो टॉप टू बॉटम वाले कुछ भी नहीं है, खत्म, खलास, फिनिश। पहले पढ़ेंगे लेफ्ट टू राइट। अब लेफ्ट टू राइट अगर हम जाएँगे, देखो किसी periodic table में अगर हम लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं तो लेफ्ट टू राइट जाते हुए कोई एक पीरियड की बात करेंगे ना। अब अगर हम फर्स्ट पीरियड लेते तो एक एलिमेंट हाइड्रोजन, एक है हीलियम, क्या ही पढ़ेंगे। इसलिए हम जब लेफ्ट टू राइट जाएँगे तो हम सेकंड या थर्ड पीरियड लेंगे, क्योंकि फोर्थ पीरियड से हमें पढ़ाई करनी नहीं है, क्योंकि फोर्थ पीरियड में ये पर्पल वाले लोग आ गए, इनके बारे में पढ़ना नहीं है। इसीलिए लेफ्ट टू राइट जाते वक्त हम लोग या तो थर्ड या तो सेकेंड पीरियड लेंगे। तो हम लोगों ने यहाँ पे थर्ड पीरियड से पढ़ाई करनी है। ये थर्ड पीरियड हमने यहाँ ले लिया, आप देख सकते हैं सोडियम है, मैग्नीशियम है, एल्यूमिनियम है, सिलिकॉन है, फास्फोरस है, सल्फर है, क्लोरीन है और आर्गन है, और इनके नीचे एटॉमिक नंबर्स लिखे हुए हैं। सबसे पहली बात हम वैलेंस इलेक्ट्रॉन की यहाँ पे करने वाले हैं। ध्यान रहे लेफ्ट टू राइट जाना है, तो left to right valence electron के साथ क्या होगा, तो लेफ्ट टू राइट अगर हम जाएँगे तो valence electron will increase from 1 to 8, यानी अगर हम लेफ्ट टू राइट जाएँगे तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन 1 से 8 बढ़ेंगे। कैसे? सोडियम के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी 281, मैग्नीशियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी 282, एल्यूमिनियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी 283। ऐसे सारे नहीं करूँगा, लेकिन एंड में जाएँगे तो आर्गन की हो जाएगी 288। अब आर्गन की 288 है तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन इसके पास 1 थे, इसके पास 2 हैं, इसके पास 3 है, 4 है, ऐसा करके 1 से 8 तक वैलेंस इलेक्ट्रॉन बढ़ जाएँगे। यस, अब अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन 1 से 8 तक बढ़ेंगे तो वैलेंसी का क्या होगा? इसकी वैलेंसी बताओ कितनी होगी? प्लस वन। इसकी कितनी होगी? प्लस टू। इसकी कितनी होगी? प्लस थ्री। इसके बाद सिलिकॉन भी अगर मैं ले लूँ तो 2 8 4, इसकी वैलेंसी कितनी होगी? प्लस माइनस फोर, क्योंकि ये 4 ले भी सकता है, दे भी सकता है, शेयर करता है एक्चुअली ये। लेकिन अगर हम आगे बढ़े फास्फोरस पे जाएँ तो 2 8 5, अब ये 5 देगा नहीं, आपको पता है नाइन्थ क्लास का नियम, ये 3 लेगा तो इसकी वैलेंसी माइनस थ्री हो जाएगी। तो ऐसा कह सकते हैं कि वैलेंसी लेफ्ट टू राइट जाने पे पहले 1 से 4 बढ़ती है, फिर 4 से 0 कम हो जाती है, यानी पहले वैलेंसी जो है वो इंक्रीज होती है और फिर वैलेंसी जो है वो डिक्रीज हो जाती है। यानी वैलेंस इलेक्ट्रॉन, वैलेंस इलेक्ट्रॉन का मतलब होता है लास्ट वाले शेल में इलेक्ट्रॉन्स, वो 1 से 8 तक बढ़ते हैं, लेकिन वैलेंसी की अगर बात की जाए तो वैलेंसी पहले 1 से 4 बढ़ती है, फिर 4 से 0 कम हो जाती है, क्योंकि बच्चों ये बात हो रही है कितने इलेक्ट्रॉन लेने हैं देने। अब अगर आउटर मोस्ट में 4 हैं, तो चार ले दे सकते हैं, तीन है तो भैया तीन देंगे, दो हैं तो भैया दो देंगे, एक है तो भैया एक देंगे, लेकिन पांच है तो पांच देंगे थोड़ी ना यार, तीन लेंगे ना। नाइन्थ क्लास याद करो। इसके हिसाब से एक से चार वैलेंसी क्या होगी? यस बिल्कुल सही कह रहे हो, बढ़ेगी, फिर चार से जीरो कम हो जाएगी बच्चों, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे साइज ऑफ एटम, और मेरा यकीन मानिएगा अगर आपने साइज ऑफ एटम पढ़ लिया तो बाकी सारी प्रॉपर्टीज पढ़ ली, ट्रस्ट मी, यकीन करो बच्चों मुझ पे, अगर आपने साइज ऑफ एटम पढ़ लिया। चलो एक गैस मारो, लेफ्ट टू राइट जाने पे एटम का साइज क्या होगा? लेफ्ट टू राइट जाने पे एटम का साइज बढ़ता जाएगा या कम होता चला जाएगा? मतलब सोडियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम ऐसे जाएंगे तो साइज बढ़ेगा या कम होगा? तो आंसर है लेफ्ट टू राइट जाने पे साइज विल डिक्रीज, यानी कि साइज कम होता चला जाएगा। मतलब ये अगर कौन है बच्चों? सोडियम, तो ये कौन होगा बच्चों? मैग्नीशियम। ये कौन होगा बच्चों? एल्यूमिनियम। ये कौन होगा बच्चों? सिलिकॉन। ये कौन होगा बच्चों? फास्फोरस। आगे मत बनवाओ, कहने का मतलब है लेफ्ट टू राइट जाने पे बच्चों साइज जो है वो छोटा होता चला जाएगा। ऐसा यार इतना यार बनाने की बात है, लेकिन साइज छोटा क्यों होता चला जाएगा सर? पहली बात तो अगर हम शेल्स की बात करें तो इसके पास भी तीन शेल होंगे, इसके पास भी तीन शेल होंगे, तीन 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 तीन, क्योंकि ये सेम पीरियड के हैं, थर्ड पीरियड के हैं, तो तीन तो शेल सबके पास होंगे। तो शेल वाइज तो लग रहा है कि भैया सबका साइज बराबर होना चाहिए। सोडियम है एक दो तीन शेल, है ना भाई, इसके पास मैग्नीशियम है एक दो तीन शेल, तो सबके पास शेल वाइज अगर बात कर ले बच्चों तो तीन तीन शेल हैं, तो शेल वाइज तो लग रहा है इनका साइज बराबर होना चाहिए, लेकिन बच्चों आउटर मोस्ट शेल में इलेक्ट्रॉन्स बढ़ते जा रहे हैं और यहीं से गेम शुरू होता है। ध्यान सुनना, सोडियम और मैग्नीशियम का एग्जांपल लूंगा, बाकी सब वही है। सोडियम बीच में न्यूक्लियस बैठा हुआ है सोडियम का, ये सोडियम का पहला शेल, ये सोडियम का दूसरा शेल, ये सोडियम का तीसरा शेल। सोडियम के पहले शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, दूसरे शेल में एक दो तीन चार पांच छह सात आठ शेल होते हैं, और लास्ट वाले शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं इसके पास? एक। तो ये हमारे पास हो गया के शेल, ये हो गया एल शेल, ये हो गया एम शेल। बोलो अब लास्ट वाले शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हो गए हमारे पास? एक। लेकिन वहीं पे अगर हम लोग बात करें किसके लिए बच्चों? मैग्नीशियम के लिए, तो भाई मैग्नीशियम का बीच में न्यूक्लियस एक दो तीन, इसके पास एक दो इलेक्ट्रॉन, इसके पास एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, लेकिन मैग्नीशियम के आउटर मोस्ट में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं क्योंकि मैग्नीशियम बारह पे आता है, तो इसके आउटर मोस्ट में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं और सोडियम के एक। अब होता क्या है, आप सब जानते हैं कि सोडियम पे या न्यूक्लियस पे जो चार्ज रहता है बच्चों वो रहता है पॉजिटिव, है ना। न्यूक्लियस पे चार्ज रहता है पॉजिटिव और इलेक्ट्रॉन पे चार्ज रहता है नेगेटिव। तो यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में अट्रैक्शन होती है। ऐसा यहाँ पे भी होता है, न्यूक्लियस पे चार्ज रहता है पॉजिटिव, इस पे रहता है नेगेटिव, तो पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में अट्रैक्शन है। लेकिन यहाँ पे लास्ट वाले शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो अट्रैक्शन भी तो ज्यादा होगी ना। जितने लास्ट वाले शेल में इलेक्ट्रॉन्स बढ़ते चले जाएंगे उतनी न्यूक्लियस से अट्रैक्शन बढ़ती भी तो चली जाएगी ना बच्चों। जितने लास्ट वाले शेल में इलेक्ट्रॉन्स बढ़ते चले जाएंगे उतनी न्यूक्लियस से अट्रैक्शन बढ़ती चली जाएगी ना। और अगर उतनी ही न्यूक्लियस से अट्रैक्शन बढ़ती चली गई तो साइज, यहां पे एक इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से अट्रैक्ट हो रहा है, यहां पे दो इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से अट्रैक्ट हो रहे हैं। आगे जाएंगे एल्यूमिनियम में तीन इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से अट्रैक्ट होंगे बिकॉज इसका एटॉमिक नंबर थर्टीन है, लास्ट में तीन आएंगे। सिलिकॉन में चार, फास्फोरस में ओए होए पांच। ऐसे बच्चों जितना लेफ्ट टू राइट जाते जाएंगे आउटर मोस्ट शेल में इलेक्ट्रॉन्स बढ़ते चले जाएंगे। आउटर मोस्ट में इलेक्ट्रॉन्स अगर बढ़ते चले गए तो न्यूक्लियस से अट्रैक्शन बढ़ता चला जाएगा, और अगर न्यूक्लियस से अट्रैक्शन बढ़ता चला गया बढ़ता चला गया तो भाई साहब साइज छोटा होता चला जाएगा। तो इसे कैसे लिख सकते हैं? ऐसे लिख सकते हैं, will decrease because on moving left to right, on moving left to right, number of valence electron increases, which increases attraction, which increases attraction of electrons with nucleus. और इसी कारण से साइज जो है वो डिक्रीज होता चला जाएगा, इसी कारण से साइज जो है वो कम होता चला जाएगा। तो लेफ्ट टू राइट साइज जो है बच्चों वो डिक्रीज होता है, और यकीन मानिएगा इसी के ऊपर बाकी सारी प्रॉपर्टीज भी बेस्ड होंगी। तो लेफ्ट टू राइट साइज क्या हो रहा है, कम होता जा रहा है। ओके डन है। अब कैसे आगे समझें इसको, टेंडेंसी टू लूज इलेक्ट्रॉन। यार यहां पे अभी हमने बात करी कि साइज ऑफ एटम के साथ क्या होने वाला है, तो साइज ऑफ एटम जो है लेफ्ट टू राइट जाओ तो छोटा होता चला जाएगा। लेकिन अगर हम टेंडेंसी टू लूज इलेक्ट्रॉन की बात करें, इसको इलेक्ट्रो पॉजिटिव करेक्टर भी कहते हैं। इसको इलेक्ट्रो पॉजिटिव करेक्टर भी कहा जाता है। देखो, आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा कि जब कोई इलेक्ट्रॉन देता है तो उस पर चार्ज पॉजिटिव आ जाता है। This is known as electropositivity. इस, इससे एटम पे चार्ज पॉजिटिव आएगा। तो कौन कितनी आसानी से इलेक्ट्रॉन लूज करेगा लेफ्ट टू राइट जाने पे, ये हमें देखना है। और इसी को कौन सा करेक्टर भी कहेंगे, इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी। चलो आप मुझे बताओ, लेफ्ट टू राइट जाने पे इलेक्ट्रॉन निकालना आसान होता चला जाएगा या मुश्किल होता चला जाएगा? लेफ्ट टू राइट जाने पे इलेक्ट्रॉन निकालना आसान होता चला जाएगा या मुश्किल? सोच के बताओ। बिल्कुल सही कह रहे हो, सुन लिया बच्चों मैंने, आंसर है मुश्किल होता चला जाएगा। क्यों? क्योंकि साइज क्या हो रहा है, छोटा। अभी बताया लेफ्ट टू राइट जाने पे अट्रैक्शन क्या हो रही है इलेक्ट्रॉन के साथ, बढ़ रही है। यार अभी मैंने बताया न्यूक्लियस से अट्रैक्शन बढ़ेगी, तो न्यूक्लियस इलेक्ट्रॉन, न्यूक्लियस पे चार्ज पॉजिटिव, इलेक्ट्रॉन पे चार्ज नेगेटिव, अट्रैक्शन बढ़ती जा रही है, साइज छोटा होता जा रहा है, तो इलेक्ट्रॉन निकालना और मुश्किल होगा ना। आप मुझे बताओ, ये न्यूक्लियस है, यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन बैठा हुआ है, ये न्यूक्लियस है और यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन बैठा हुआ है, तो ये इलेक्ट्रॉन तो दूर है ना न्यूक्लियस से, तो ये वाला इलेक्ट्रॉन निकालना आसान हो जाएगा ना, लेकिन ये वाला इलेक्ट्रॉन तो बहुत पास है, तो इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल हो जाएगा। तो जितना साइज छोटा होता है बच्चों, उतना इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल होता जाता है। तो ऐसा कह सकते हैं हम कि लेफ्ट टू राइट जाने पे इलेक्ट्रॉन निकालना क्या होता चला जाएगा, मुश्किल। तो आंसर है tendency to lose electron will decrease from left to right. इसका मतलब अगर मैं बोलूं तो सबसे आसानी से इलेक्ट्रॉन किससे निकाला जा सकता है, सोडियम से, और सबसे मुश्किल से क्लोरीन और आर्गन से। आर्गन देखो, हम जब केमिकल प्रॉपर्टीज की बात करेंगे तो आर्गन को तो हम कंसीडर नहीं करेंगे क्योंकि वो तो वैसे ही नोबल गैस है। तो सबसे आसानी से जहां से इलेक्ट्रॉन निकाल सकते हैं वो सोडियम है। तो it will decrease from left to right. यानी कि अगर मैं बात करूं तो ऑर्डर ऑफ इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी, और जो आसानी से इलेक्ट्रॉन निकाल देगा वो ज्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव होगा। तो अगर मैं थर्ड पीरियड की बात करूं तो सोडियम सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव हो गया, फिर मैग्नीशियम, फिर एल्यूमिनियम, और ऐसे करके ऑर्डर चलेगा। यानी सबसे आसानी से इलेक्ट्रॉन हम किससे निकाल सकते हैं, सोडियम से, इसीलिए सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव सोडियम है। और अगर tendency to lose electron, electron देना अगर लेफ्ट टू राइट मुश्किल हो रहा है तो इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी कम हो रही है ना, तो will decrease from left to right. और हम ऐसा भी कह सकते हैं कि also Electro positivity will decrease from left to right. Left to right जाएंगे तो इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी भी डिक्रीज होती चली जाएगी और टेंडेंसी टू लूज इलेक्ट्रॉन जो है वो कम हो रहा है। अच्छा, अब इसी का उल्टा है, आप समझ जाएं, टेंडेंसी टू गेन, अगर अगर साइज छोटा हो रहा है, इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल है, तो गेन करना तो आसान होता चला जाएगा ना, तो इसी का उल्टा समझ लो, तो इट विल इंक्रीज। और electro, uh, tendency to gain electron को इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी कहते हैं हम लोग, क्योंकि जब कोई एटम इलेक्ट्रॉन गेन करता है तो उस पर नेगेटिव चार्ज आता है, तो उसको इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी कहते हैं। तो विल इंक्रीज, है ना, इसके साथ उल्टा होगा यार, will increase from left to right, left to right ये इंक्रीज होगी, यानी इलेक्ट्रॉन गेन करने की जो ताकत है, इलेक्ट्रॉन गेन करने की जो टेंडेंसी है, कितनी ताकत से आप इलेक्ट्रॉन गेन कर सकते हो, वो लेफ्ट टू राइट बढ़ेगी। यानी periodic table में अगर हम बात करें तो यहां के जो लोग हैं, यहां के, वो बहुत आसानी से इलेक्ट्रॉन दे सकते हैं, क्योंकि लेफ्ट टू राइट देना मुश्किल हो रहा है। लेकिन यहां के जो लोग हैं, प्लीज नोबल गैसेस को इग्नोर करें, वो एक्सेप्शन है, लेकिन यहां के जो लोग हैं वो इलेक्ट्रॉन बहुत आसानी से ले सकते हैं, क्योंकि left to right electron gain करना जो है वो आसान हो रहा है। अच्छा, इसी हिसाब से अगर हम मेटेलिक कैरेक्टर की बात करें तो मेटल्स कौन होते हैं? जो इलेक्ट्रॉन्स देते हैं। याद करेंगे मेटल्स कौन होते हैं? जो इलेक्ट्रॉन्स देते हैं। तो उस हिसाब से मेटेलिक कैरेक्टर की बात करें, left to right will decrease. बोलो क्यों भाई, क्यों भाई? क्योंकि लेफ्ट टू राइट इलेक्ट्रॉन देना जो है वो मुश्किल हो रहा है। अभी हमने बात की tendency to lose electron left to right कम हो रहा है। और मेटल्स कौन होते हैं? याद करेंगे नाइन्थ क्लास, जो इलेक्ट्रॉन्स देते हैं। अब अगर लेफ्ट टू राइट इलेक्ट्रॉन देना अगर मुश्किल हो रहा है तो मेटेलिक कैरेक्टर कम हो जाएगा, विल डिक्रीज। इसका मतलब हम ऐसा कह सकते हैं कि periodic table के अंदर, इसका मतलब बच्चों हम लोग ये कह सकते हैं कि जो periodic table है उसमें यहां के लोग सबसे बेहतरीन मेटल्स हैं, है ना, अच्छे मेटल्स हैं, अच्छे मेटल्स हैं। और यहां के लोग गंदे मेटल्स हैं, या आ, इतने गंदे हैं कि ये नॉन मेटल्स हैं, बट अभी हम मेटेलिक कैरेक्टर की बात कर रहे हैं, तो ऐसा कहना ठीक है कि लेफ्ट टू राइट जो मेटेलिक कैरेक्टर है वो कम हो रहा है। क्यों? क्योंकि जो मेटेलिक कैरेक्टर है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टेंडेंसी टू लूज इलेक्ट्रॉन के। कौन कितनी आसानी से इलेक्ट्रॉन दे रहा है वो उतना अच्छा मेटल होता है। लेकिन हमने पढ़ा अभी कि लेफ्ट टू राइट जाने पे इलेक्ट्रॉन देना मुश्किल है, क्योंकि साइज छोटा हो रहा है, इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल है, न्यूक्लियस के साथ अट्रैक्शन बढ़ रही है, उस हिसाब से तो metallic character left to right कम हो गया। तो अब मुझे पता होगा left to right metallic character कम हो रहा है और आपको एक अच्छा मेटल चाहिए। बच्चों ये हमारा है कहाँ गया शॉपिंग मॉल, ये हमारा शॉपिंग मॉल है। मैं शॉपिंग मॉल में आया, आप मुझे बताओ मैं किस साइड जाऊं, कमेंट सेक्शन में बताओ मैं किस साइड जाऊं, मैं अपने लेफ्ट में जाऊं या अपने राइट में जाऊं कि मुझे एक अच्छा मेटल मिले। तो आंसर है मुझे अपने लेफ्ट में जाना है, मुझे अपने लेफ्ट में जाना है, क्योंकि भैया left to right metallic character कम हो रहा है, left to right metallic character कम हो रहा है, तो ये सबसे अच्छे मेटल्स हुए, है ना, है ना, है ना, है ना, है ना, ये सबसे अच्छे मेटल्स हैं, ये ऑरेंज और लाल, ये सबसे बेहतरीन मेटल्स हैं बच्चों। और आप समझ जाओ यार, अगर ऐसा है मेटालिक करेक्टर के साथ ऐसा है तो नॉन मेटालिक करेक्टर के साथ क्या होगा, समझने वाली बात है। तो नॉन मेटालिक करेक्टर की अगर बात करें तो will increase, left to right जाएंगे तो विल इंक्रीज। आप समझते हो क्यों? क्योंकि बच्चों जो नॉन मेटालिक करेक्टर है, जो नॉन मेटेलिक करेक्टर है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टेंडेंसी टू गेन इलेक्ट्रॉन। और अभी बात की कि लेफ्ट टू राइट साइज छोटा होने की वजह से इलेक्ट्रॉन गेन करना क्या हो रहा है, आसान हो रहा है, जिसकी वजह से लेफ्ट टू राइट जाने पे मेटालिक करेक्टर तो कम हो रहा था लेकिन नॉन मेटालिक करेक्टर बढ़ रहा है। अब आप मुझे बताओ, अगर मैं एक शॉपिंग मॉल में घुसता हूं और मुझे एक अच्छा नॉन मेटल चाहिए तो लेफ्ट जाऊं या राइट जाऊं? तो आंसर है बच्चों मुझे कहां जाना होगा, यहां जाना होगा, मतलब कि अपने राइट में जाना होगा। ये जो ब्लू ब्लू दिख रहे हैं आपको बेहतरीन नॉन मेटल्स हैं, ठीक है बच्चों। तो ये बात यहाँ पे उसी का उल्टा यार, उसको क्या खींचे। चलिए अब हम बात करते हैं रिएक्टिविटी की, फिर हम बात करेंगे नेचर ऑफ ऑक्साइड की। इससे हमारा लेफ्ट टू राइट का ट्रेंड खत्म हो जाएगा। फिर मैं आपको टॉप टू बॉटम होमवर्क में दूंगा। ये सारे trends top to bottom homework हैं। फिर अगले क्लास में जब भी हम मिलेंगे <clears throat> जहां पे हम लोग बात करेंगे, प्रियोड, ऐसा करेंगे पहले पीरियोडिक के क्वेश्चन ही ले लेंगे, डन है। ऐसा करेंगे पहले पीरियोडिक के एक्स्ट्रा क्वेश्चंस ले लेंगे और उसी की लेक्चर में इसको भी हम लोग डिस्कस कर लेंगे बच्चों, ठीक है। तो trends of modern periodic table में टॉप देखो आप, सेम सेम ट्रेंड्स आपको टॉप टू बॉटम में भी पढ़ने हैं, सेम, कुछ अलग नहीं है, कुछ अलग नहीं है, सेम ट्रेंड्स हैं, नौ के नौ ट्रेंड्स सेम है, तो वो आपको ट्राई करने हैं खुद से। फिर अगली क्लास में उनको हम चेक करेंगे। ट्यूशन वाली फीलिंग आनी चाहिए ना, होमवर्क भी तो मिलना चाहिए ना बच्चों। चलो अब हम बात करते हैं रिएक्टिविटी की। शायद आपको पता हो कि रिएक्टिविटी जो होता है, सॉरी शायद आपको पता हो बच्चों कि जो रिएक्टिविटी होती है, रिएक्टिविटी होती है ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है वैलेंसी के। नहीं पता तो बता देता हूं, जितनी वैलेंसी कम होती है उतनी रिएक्टिविटी ज्यादा होती है, क्योंकि हमने नाइन्थ क्लास में पढ़ा था कि इलेक्ट्रॉन लेने और देने में बहुत एनर्जी लगती है, बहुत एनर्जी खर्च होती है। उस कारणवश अगर इलेक्ट्रॉन ज्यादा लेने देने हैं तो एनर्जी ज्यादा खर्च होती है, जिसकी वजह से रिएक्टिविटी कम हो जाएगी। तो जितनी वैलेंसी कम होगी रिएक्टिविटी उतनी ज्यादा होगी। अब अगर लेफ्ट टू राइट बात करें, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, हम आर्गन तक इसलिए नहीं जा रहे हैं क्योंकि आर्गन तो रिएक्ट ही नहीं होते, उनकी बात नहीं करेंगे। तो याद करेंगे इसकी वैलेंसी वन टू थ्री फोर, लेकिन इसकी थ्री टू वन बात की थी ना आज वैलेंसी के बारे में। अब आप मुझे बताओ इसकी वैलेंसी और इसकी वैलेंसी सबसे कम है, तो क्या ऐसा कहना ठीक है कि ये लोग मोस्ट रिएक्टिव हो गए? हाँ, मुझे पता है कि ये मेटल है, ये नॉन मेटल है, लेकिन यहाँ पे अब मेटल नॉन मेटल की तो बात ही नहीं रही, अब यहाँ बात रही रिएक्टिविटी की। तो ये वाला मेटल मोस्ट रिएक्टिव होगा और ये वाला मेटल, ये मोस्ट नॉन रिएक्टिव एलिमेंट होगा। ये हमारे पास मोस्ट रिएक्टिव मेटल, ये हमारे पास मोस्ट रिएक्टिव नॉन मेटल इस ग्रुप का, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। यानी जितनी वैलेंसी कम होगी बच्चों रिएक्टिविटी उतनी ही ज्यादा होगी, इलेक्ट्रॉन लेना देना आसान। तो ये सबसे ज्यादा रिएक्टिव मेटल, ये सबसे ज्यादा reactive non metal, metal non metal की बात नहीं हो रही है, रिएक्टिविटी की बात हो रही है, ये दोनों सबसे ज्यादा रिएक्टिव होंगे। अच्छा, ऐसा कहते हैं इसकी वैलेंसी सबसे ज्यादा है तो सबसे लीस्ट रिएक्टिव हो गया है, तो आप ऐसा कह सकते हो। इसका मतलब क्या, ऐसा कहते हैं कि पहले रिएक्टिविटी कम होती है और फिर रिएक्टिविटी बढ़ती है, क्योंकि वैलेंसी के साथ इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। इसका मतलब है लेफ्ट टू राइट जाने पे पहले रिएक्टिविटी जो है वो कम होगी, पहले रिएक्टिविटी जो है वो कम होगी पहले हाफ में, फिर आगे जाएंगे तो रिएक्टिविटी बढ़ेगी। जैसे कि वैलेंसी के साथ ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो गया, वैलेंसी पहले एक से एक से चार बढ़ रही थी, है ना, वैलेंसी पहले एक से चार बढ़ रही थी, फिर चार से जीरो कम हुई। यहां पे उल्टा हो गया क्योंकि क्योंकि रिएक्टिविटी वैलेंसी के इनवर्सली है, तो पहले एक से चार अगर वैलेंसी बढ़ रही थी तो रिएक्टिविटी कम होगी, क्योंकि जब वैलेंसी बढ़ती है तो रिएक्टिविटी कम होती है। तो इसका मतलब एक periodic table के अंदर, इसका मतलब एक periodic table के अंदर सबसे रिएक्टिव लोग कहां पाए जाएंगे? आंसर है इधर। तो अगर ये शॉपिंग मॉल और मुझे एक रिएक्टिव एलिमेंट चाहिए तो मैं लेफ्ट में भी जा सकता हूं, मैं राइट में भी जा सकता हूं, क्योंकि दोनों ही रिएक्टिव हैं। मेटल नॉन मेटल अलग बात है, यहां पे रिएक्टिविटी की बात हो रही है। तो बीच के जो लोग हैं वो कम रिएक्टिव हैं, लेकिन राइट और लेफ्ट के एक्सट्रीम लोग सबसे ज्यादा रिएक्टिव हैं। और आज का बच्चों आखिरी काम हमारे पास आता है जो है नेचर ऑफ ऑक्साइड। अब यहां पे आपको याद करना होगा, अगर नहीं याद तो, कि जो मेटल्स होते हैं उनके जो ऑक्साइड्स होते हैं वो बेसिक होते हैं जनरली, यानी कि बेस होते हैं। और जो नॉन मेटल्स होते हैं उनके जो ऑक्साइड्स होते हैं वो जनरली बच्चों एसिडिक होते हैं, जनरली ऐसा रहता है। अब नेचर ऑफ ऑक्साइड की अगर हम लोग बात करें, हमने पढ़ाया आपको कि एक periodic table में यहां पे मेटल्स हैं और लेफ्ट टू राइट जाओ तो मेटल से आप क्या बन रहे हो, नॉन मेटल्स। तो उसी कारणवश अगर आप मेटल से नॉन मेटल बन रहे हो तो मेटल के जो ऑक्साइड्स हैं वो बेसिक हैं, मेटल्स के जो ऑक्साइड हैं वो बेसिक हैं क्योंकि मैंने पढ़ाया, और नॉन मेटल्स के जो ऑक्साइड्स हैं <clears throat> वो एसिडिक है। तो क्या ऐसा कह सकते हैं कि लेफ्ट टू राइट जाने पे, लेफ्ट टू राइट जाने पे हमारे जो ऑक्साइड्स हैं वो बेसिक ऑक्साइड्स से एसिडिक ऑक्साइड्स बनते रहते हैं। लेफ्ट टू राइट जाने पे ऑक्साइड्स बेसिक से एसिडिक होते हैं, यानी लेफ्ट वाले ऑक्साइड्स यानी मेटल के ऑक्साइड्स बेसिक नेचर शो करेंगे, जैसे कि सोडियम का जो ऑक्साइड है वो पानी में जाने के बाद बेस यानी कि NaOH बनाता है कि नहीं। वहीं पे फ्लोरीन का जो ऑक्साइड है वो पानी में जाने के बाद HF यानी कि एसिडिक ऑक्साइड बनाता है। तो कहने का मतलब है यहाँ के ऑक्साइड्स बेस, यहाँ के एसिडिक, क्योंकि ये मेटल है और मेटल के ऑक्साइड्स बेस होते हैं और ये नॉन मेटल है उनके ऑक्साइड एसिडिक होते हैं। तो ये हमारे लेफ्ट टू राइट के ट्रेंड्स हुए। सेम ट्रेंड्स आपको top to top to bottom, left to right तो हम लोगों ने सारे ट्रेंड्स समझ लिए थे, लेकिन उसी से कनेक्टेड हमारे और ट्रेंड्स थे फ्रॉम टॉप टू बॉटम। मतलब अगर हम ऊपर से नीचे जाएंगे तो कैसे Trends वेरी करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि अच्छे अच्छे बच्चे हैं यहाँ और उन सब ने अपने आप से ये Trends पहले देख लिए होंगे, उनको लिख लिया होगा और अब हम इसको मैच कर रहे हैं, क्योंकि जैसे हमने लेफ्ट टू राइट पढ़े थे Trends, लगभग लगभग वैसे ही Trends यहाँ पे टॉप टू बॉटम भी चलेंगे। मतलब कहने का मतलब है वही सेम Trends हम लोग पढ़ेंगे लेकिन उनमें वेरिएशंस आ जाएंगे। चलिए सबसे पहले इसको हम समझते हैं, फिर इस चैप्टर के कुछ क्वेश्चंस देखेंगे NCERT के चैप्टर को आज खत्म कर देंगे एंड आफ्टर that हम लोग अगले लेक्चर में एक नया चैप्टर शुरू करके एंड इसी हफ्ते में किसी एक दिन शायद सैटरडे या संडे हम लोग इलेक्ट्रिसिटी के भी एक्स्ट्रा क्वेश्चंस कर लेंगे। ठीक है, उस चीज़ की टेंशन ना लें आप। लेकिन trends of modern periodic table, अब हम बात करने वाले हैं टॉप से बॉटम यानी ऊपर से नीचे। अब जब हम लेफ्ट टू राइट गए थे तो आपको याद होगा कि हम लोगों ने थर्ड पीरियड की बात की थी, यानी कि सोडियम वाले पीरियड की बात की थी। तो ऐसे ही अगर हम यार अब ऊपर से नीचे आ रहे हैं तो हमें अब कोई ग्रुप तो लेना होगा ना। अब पीरियड में क्या होता है, हम एक पीरियड ले रहे हैं उसकी पढ़ाई कर रहे हैं। ग्रुप में हम लोगों ने क्या किया, आप लोगों ने स्लाइड में देख ही लिया होगा कि हम दो ग्रुप्स के रिप्रेजेंटेशन पे बात करेंगे, यानी कि हम ऊपर से नीचे बात करने वाले हैं दो ग्रुप्स को लेके। पहला ग्रुप हम लोगों ने ले लिया है ग्रुप नंबर फर्स्ट, और दूसरा हमने लिया है ग्रुप नंबर 17। ऐसा क्यों किया भाई, एक फर्स्ट ग्रुप क्यों लिया और एक 17 ग्रुप क्यों लिया, इसका क्या कारण है? तो आंसर है कि भाई फर्स्ट ग्रुप में सारे मेटल्स आते हैं। हम लोगों ने पढ़ा था कि भैया periodic table में यहाँ जाओगे तो मेटल्स हैं, यहाँ जाओगे तो नॉन मेटल्स हैं। तो फर्स्ट वाले में सारे के सारे कौन आते हैं, मेटल्स आते हैं, और 17 में लगभग सारे नॉन मेटल्स हैं, लगभग क्या सारे ही नॉन मेटल्स हैं। एस्टाटिन को अभी थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं, इसको आप जानते नहीं हो, लेकिन फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन ये सबको आप जानते हो, तो ये नॉन मेटल्स हैं। तो एक अच्छा कंपैरिजन हो जाएगा अगर हम एक मेटल और एक नॉन मेटल का ग्रुप लेते हैं तो। तो सबसे पहले बात करते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स की। अब अगर मैं ग्रुप फर्स्ट की बात करूं, क्योंकि हम इन्हीं के कंपैरिजन में बात कर रहे हैं, तो अगर मैं ग्रुप फर्स्ट की बात करता हूं तो लिथियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या आ जाएगी बच्चों, 2 1, क्योंकि इसके पास 3 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। सोडियम की कितनी आ जाएगी, 2 8 1, क्योंकि इसके पास 11 इलेक्ट्रॉन होते हैं। ऐसे पोटेशियम की कितनी आ जाएगी, 2 8 8 1, क्योंकि इसके पास नाइन, उन्नीस यानी कि 19 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ऐसे अगर मैं ग्रुप 17 की बात करूं बच्चों, तो फ्लोरीन हमारे पास आता है, फ्लोरीन का पास 9 इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो उसके हिसाब से 2 7 हो गया। ऐसे क्लोरीन की बात करें तो 2 8 7 हो गया। ऐसे ब्रोमीन की बात करें, ऐसे आयोडीन की बात करें, तो इन सब के पास आउटर मोस्ट में कितने कितने इलेक्ट्रॉन्स मिलेंगे बच्चों हमें, 7। यानी कि आपको यह समझना है कि अगर हम बात कर रहे हैं ग्रुप फर्स्ट की तो सब में एक एक इलेक्ट्रॉन है। ग्रुप 17 की बात कर रहे हैं तो सब में 7 7 इलेक्ट्रॉन। और ये तो हम वैसे भी पढ़ चुके हैं यार कि ग्रुप्स में वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेम रहता है, क्योंकि उन्हीं के वैलेंस इलेक्ट्रॉन से तो पता लगाया जाता है ना, याद करेंगे कि वो कौन से ग्रुप के हैं। तो क्या ऐसा कह सकते हैं कि valence electron remains same from top to bottom. अगर हम लोग ऊपर से नीचे आएंगे तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेम रहेंगे। आई होप आप लोगों ने ये सेम समझ के लिखा हो। अब अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेम है यार, तो आपको समझ जाना चाहिए कि वैलेंसी तो सेम ही रहेगी। अब जैसे ग्रुप 1 वाले हैं, इनकी वैलेंसी क्या होगी, इन सब की वैलेंसी होगी प्लस वन, क्योंकि ये सबके आउटर मोस्ट में एक एक इलेक्ट्रॉन है। और ग्रुप 17 वालों की वैलेंसी कितनी होगी, माइनस वन, क्योंकि इन सबके आउटर मोस्ट में 7 इलेक्ट्रॉन्स हैं और ये एक इलेक्ट्रॉन जनरली लेंगे, या कभी कभार हम लोग देखेंगे शेयर करेंगे कार्बोनेट्स कंपाउंड में, लेकिन इनकी वैलेंसी जनरली माइनस वन रहती है, इनकी वैलेंसी जनरली क्या रहती है, प्लस वन। ऐसे ग्रुप अगर मैं सेकंड लूंगा, जो हमने यहाँ नहीं लिया है, लेकिन मैग्नीशियम, बेरिलियम मैग्नीशियम वाला अगर मैं कैल्शियम वाला ग्रुप लेता हूं तो वहां पे सबकी वैलेंसी क्या हो जाएगी, 2। यानी अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेम है तो वैलेंसी भी क्या रहेगी, सेम। यानी कि due to same valence electron valency is also same. अब अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेम है यार तो वैलेंसी भी सेम रहेगी, इसमें तो कोई दो राह नहीं है, दो राह नहीं है। चलिए अच्छा, इसके बाद साइज ऑफ एटम। अब आप मुझे बताओ, हमने जब लेफ्ट टू राइट गए थे तो हमने देखा था कि नंबर ऑफ शेल्स जो है वो इक्वल है, लेकिन नंबर ऑफ शेल्स इक्वल होने की वजह से हुआ क्या था, आउटर मोस्ट शेल में इलेक्ट्रॉन्स बढ़ रहे थे, जिसकी वजह से साइज कम होता जा रहा था क्योंकि कॉन्ट्रैक्शन बढ़ रहा था, हमने पढ़ लिया। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हम ऊपर से नीचे आ रहे हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स तो सब में सेम है, ये हमने पढ़ लिया। फर्स्ट ग्रुप में तो सब में एक, सेवन में तो सबके सेवन, सेवनटीन में तो सबके सेवनटीन। अब यहाँ पे वैलेंस इलेक्ट्रॉन वाला कंसेप्ट तो लगेगा नहीं, लेफ्ट टू राइट में वैलेंस इलेक्ट्रॉन बढ़ रहे थे, अट्रैक्शन बढ़ रहा था, साइज छोटा हो रहा था, यहाँ तो वो कंसेप्ट लगेगा नहीं। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नंबर ऑफ शेल्स जो है वो बढ़ रहे हैं। जैसे लिथियम के पास दो शेल्स हैं, पोटेशियम के पास चार शेल्स हैं, उसके बीच में सोडियम के पास तीन शेल्स हैं। यानी लिथियम के पास अगर दो शेल्स हैं तो सोडियम के पास तीन है, तो पोटेशियम के पास चार है, रुबिडियम के पास पांच है, सीजियम के पास छह है और फ्रांशियम के पास सात शेल्स हैं। अब आप खुद अकल लगाओ यार कि अगर मैं let us suppose group one की ही बात कर लूं तो लिथियम के पास हमारे पास अगर बीच में न्यूक्लियस है तो इसके पास दो शेल्स हैं, और ऐसे अगर मैं सोडियम की बात कर लूं तो उसके पास अगर बीच में न्यूक्लियस है तो उसके पास बच्चों तीन शेल्स हैं। आप समझो ना क्या बात हो रही है। वहीं पे अगर मैं ग्रुप, कोई भी ग्रुप में चला जाऊं, ग्रुप 17 में चल लेते हैं, फ्लोरीन है, उसके पास बीच में न्यूक्लियस है और आसपास दो शेल्स हैं। अगेन ये तो फ्लोरीन हो गया। ऐसे अगर मैं क्लोरीन में जाऊं तो उसके पास भी भाई तीन शेल्स हैं। तो जब मैं डाउन द ग्रुप जा रहा हूं तो नंबर ऑफ शेल्स बढ़ रहे हैं, नंबर ऑफ शेल्स बढ़ रहे हैं तो फिर साइज भी बढ़ेगा। इसका मतलब है अगर मैं टॉप से बॉटम में आता हूं तो भाई साइज जो है विल इंक्रीज, साइज जो है वो बढ़ेगा। क्यों बढ़ेगा? साइज इसलिए बढ़ेगा क्योंकि नंबर ऑफ शेल्स बढ़ रहे हैं, because number of shells are increasing, यानी ऊपर से नीचे आने पे नंबर ऑफ शेल्स बढ़ रहे हैं, जिसके वजह से साइज जो है वो बढ़ेगा। सिंपल है। अच्छा, अब अगर साइज बढ़े, आई होप ये भी आप लोगों ने सही लिखा हो। अब अगर साइज बढ़ेगा तो बाकी सारी प्रॉपर्टीज उसी के रिस्पेक्ट से चलेंगी। शायद आपको याद हो पिछली बार भी हमने जब लेफ्ट टू राइट साइज की बात कर ली थी तो बाकी सारी प्रॉपर्टी उससे ही कहीं ना कहीं निकल के आई। तो यहाँ पे भी यही है कि टेंडेंसी टू लूज इलेक्ट्रॉन, जिसको हम लोग इलेक्ट्रो याद करेंगे पॉजिटिविटी भी कहते हैं। अब हमने वहां पे पढ़ा था कि यार लेफ्ट टू राइट जाने पे इलेक्ट्रॉन देना मुश्किल हो रहा था क्योंकि साइज छोटा हो रहा था, जिसकी वजह से इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी कम हो रही थी। लेकिन यहां तो ऊपर से नीचे आने पे साइज बढ़ेगा, और साइज बढ़ेगा तो आउटर मोस्ट शेल से न्यूक्लियस दूर होगा। जैसे इसके पास आउटर मोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है, इसके पास भी एक है, लेकिन ये वाला न्यूक्लियस से बहुत दूर है, ये वाला पास है। तो सोडियम से इलेक्ट्रॉन निकालना आसान होगा क्योंकि न्यूक्लियस से इलेक्ट्रॉन दूर है और अट्रैक्शन जो है वो कम है।
है ना बच्चों। और ऐसे नीचे आते रहेंगे तो साइज और बढ़ता जाएगा, क्योंकि नंबर ऑफ शेल्स और बढ़ते जाएंगे, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन को निकालना और आसान होता चला जाएगा और as a result tendency to lose electron जो है वो बढ़ती चली जाएगी। तो ऐसा कह सकते हैं कि ऊपर से नीचे आने पे tendency to lose electron will increase. ऊपर से नीचे आने पे tendency to lose electron will increase. ऊपर से नीचे आने पे इलेक्ट्रॉन जो है उसको निकालना और आसान होता चला जाएगा, यानी कि इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी बढ़ती चली जाएगी। हम इसको शॉर्ट में लिख सकते हैं due to increase in size. Size बढ़ने की वजह से ऊपर से नीचे आने पे इलेक्ट्रॉन निकालना भी आसान होता चला जाएगा। और अगर इलेक्ट्रॉन निकालना आसान होगा तो आप समझते हैं इलेक्ट्रॉन गेन करना मुश्किल हो जाएगा। तो इलेक्ट्रो नेगेटिविटी की अगर बात कर लें बच्चों हम लोग, सॉरी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की अगर बच्चों हम लोग यहाँ पे बात कर लें तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के साथ क्या होगा बताओ। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी मतलब इलेक्ट्रॉन गेन करने की ताकत। इलेक्ट्रॉन गेन कब होता है? जब एटम का साइज छोटा होता है तो आसानी से होता है, क्योंकि न्यूक्लियस पास होता है। अब ऊपर से नीचे आने पे तो साइज बढ़ रहा है, जिसकी वजह से आप कह सकते हैं tendency to gain electron will decrease. ऊपर से नीचे आने पे इलेक्ट्रॉन गेन करने की टेंडेंसी कम हो जाएगी। अच्छा, अब मुझे बताओ फर्स्ट ग्रुप में सबसे आसानी से इलेक्ट्रॉन कौन दे देगा? तो आंसर है, अभी हमने पढ़ा ऊपर से नीचे आने पे इलेक्ट्रॉन देने की ताकत बढ़ेगी, तो ऐसा कह सकते हैं कि फ्रांशियम, ऐसा कह सकते हैं कि फ्रांशियम सबसे आसानी से इलेक्ट्रॉन दे देगा। अब याद करेंगे लास्ट क्लास periodic table में जो फर्स्ट ग्रुप था हमारा वो सबसे आसानी से इलेक्ट्रॉन दे रहा था लेफ्ट टू राइट में, क्योंकि लेफ्ट टू राइट जाने पे इलेक्ट्रॉन देना मुश्किल हो रहा था। तो फर्स्ट ग्रुप में सबसे आसानी से इलेक्ट्रॉन देने की ताकत थी। अब आज हमने पढ़ लिया कि फर्स्ट ग्रुप में भी सबसे आसानी से जो इलेक्ट्रॉन दे सकता है वो फ्रांशियम है। तो क्या ऐसा कह सकते हैं कि पूरी periodic table में सबसे इजीली जो इलेक्ट्रॉन दे सकता है वो कौन है? फ्रांशियम है। तो आंसर इज यस, सबसे इजीली जो इलेक्ट्रॉन दे सकता है, सबसे इजीली जो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है पूरी periodic table में वो फ्रांशियम हो गया। अब ऐसे लेफ्ट टू राइट इलेक्ट्रॉन लेना जो है, आपको शायद लास्ट क्लास में याद हो, इलेक्ट्रॉन लेना जो है वो आसान होता रहता था। तो ऐसा कह सकते हैं कि ग्रुप 17 वाले सबसे आसानी से इलेक्ट्रॉन लेते हैं, क्योंकि प्लीज आप नोबल गैसेस को तो यहाँ पे कंसीडर नहीं कर सकते क्योंकि वो तो अलग ही लोग हैं। तो लेफ्ट टू राइट जाने पे इलेक्ट्रॉन लेना सबसे आसान हो रहा था, मतलब ईजी हो रहा था। तो 17 ग्रुप के लोग सबसे आसानी से इलेक्ट्रॉन लेते हैं।
लेकिन हमने आज पढ़ा कि ऊपर से नीचे आने पे इलेक्ट्रॉन लेने की ताकत कम होती है। भाई ग्रुप 17 वाले जो लोग हैं वो सबसे आसानी से इलेक्ट्रॉन लेते हैं। फ्लोरीन है, क्लोरीन है, ब्रोमीन है, आयोडीन है। एस्टाटिन की बात नहीं करेंगे क्योंकि वो रेडियो एक्टिव है, छोड़ दो। अगर इन्हीं की बात करें, लेफ्ट टू राइट जाने पे इलेक्ट्रॉन लेना आसान होता है, तो यानी ग्रुप 17 के लोग सबसे आसानी से इलेक्ट्रॉन ले लेते हैं। लेकिन इनमें सबसे आसानी से इलेक्ट्रॉन कौन लेगा? ऊपर से नीचे आने पे इलेक्ट्रॉन लेना मुश्किल हो रहा है, तो आप समझ जाओ कि सबसे आसानी से इलेक्ट्रॉन कौन लेता है बच्चों? फ्लोरीन। सबसे आसानी से इलेक्ट्रॉन देता कौन है? फ्रांशियम। सबसे आसानी से इलेक्ट्रॉन लेता कौन है? फ्लोरीन। फ फ फ व्हाट द मतलब ठीक है बेटा, फ्रांशियम सबसे आसानी से इलेक्ट्रॉन दे देता है पूरी periodic table में, और फ्लोरीन सबसे आसानी से इलेक्ट्रॉन ले लेता है। अगेन लेफ्ट टू राइट जाने पे इलेक्ट्रॉन लेना आसान था, तो ग्रुप 17 के लोग सबसे आसानी से इलेक्ट्रॉन लेते हैं, लेकिन ऊपर से नीचे आने पे इलेक्ट्रॉन लेना मुश्किल है, तो फिर इनमें सबसे, ये सारे अच्छे हैं लेकिन इनमें सबसे अच्छा फ्लोरीन है। ऐसे ही लेफ्ट टू राइट जाने पे इलेक्ट्रॉन देना मुश्किल होता था, तो ग्रुप वन के लोग सबसे आसानी से इलेक्ट्रॉन देते थे, तो ये सब बहुत अच्छे तरीके से इलेक्ट्रॉन देते हैं, लेकिन इन सब में सबसे अच्छे से फ्रांशियम देगा, क्योंकि भाई फ्रांशियम ऊपर से नीचे आने पे हमने पढ़ा इलेक्ट्रॉन देना आसान हो रहा है। अब यार, अब अब ये तो आपको पता ही है कि मेटेलिक कैरेक्टर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टेंडेंसी टू लूज इलेक्ट्रॉन के, टेंडेंसी टू लूज इलेक्ट्रॉन के, इलेक्ट्रॉन देने की ताकत के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, यस और नो। और अभी पढ़ा कि ऊपर से नीचे आने पे इलेक्ट्रॉन देना आसान हो रहा है, तो आप समझ जाओ यार कि ऊपर से नीचे आने पे मेटालिक करेक्टर बढ़ रहा है, ऊपर से नीचे आने पे मेटालिक करेक्टर बढ़ रहा है, क्योंकि क्योंकि टेंडेंसी टू लूज इलेक्ट्रॉन जो है वो बढ़ रहा है, और ये दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। इसका मतलब इनमें सबसे यार ग्रुप वन के लोग सबसे अच्छे मेटल्स हैं, ये हम बात कर चुके हैं लास्ट क्लास में। अब ग्रुप वन में सबसे अच्छा मेटल कौन है? अब ग्रुप वन में बताओ सबसे अच्छा मेटल कौन है? तो ग्रुप वन में सबसे अच्छा मेटल फ्रांशियम हो गया ना। लेफ्ट टू राइट जाने पे मेटेलिक कैरेक्टर कम हो रहा, तो ग्रुप वन के लोग सबसे अच्छे मेटल हैं, डन है। और अभी पढ़ा कि ऊपर से नीचे आने पे मेटेलिक सॉरी मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ेगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन लूज करना क्या होता चला जाएगा, आसान। तो सबसे अच्छा मेटल कौन हो गया फिर? तो आंसर है फ्रांशियम हो गया। सबसे बेहतरीन मेटल कौन हो गया? फ्रांशियम। अब एक बात समझ नहीं आ रही, आप लोग सब टर्म वन का पेपर दे चुके हो। टर्म वन में एक चैप्टर आया था केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशंस, वहां पे हम लोगों ने एक सीरीज पढ़ी थी which is called reactivity series. वहां पे आपको बोला गया था कि रिएक्टिविटी सीरीज एक ऐसी सीरीज होती है जहां पे हम लोगों ने एलिमेंट्स को लगा रखा होता है in increasing order of their metallic character, sorry ऊपर से नीचे decreasing order of metallic character. तो अगर आपको याद हो तो मैं आपको नहीं तो याद दिला देता हूं। तो कुछ ऐसे हम लोगों ने, अभी और भी आएंगे, लेकिन potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, इस तरीके से हमने मेटल्स को डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी में लगाया था। शायद आपको पता है, उसको याद करने का तरीका था, कालू नाना चाट मांगे आलू, जरा छोड़ो। लेकिन बेटा सबसे ज्यादा रिएक्टिव मेटल जो हमें पढ़ाया गया था वो तो पोटेशियम था। उसके बाद जो सबसे ज्यादा रिएक्टिव मेटल पढ़ाया गया था वो तो सोडियम था। सबसे ज्यादा अच्छा मेटल जो हमें पढ़ाया गया था वो था पोटेशियम, और उसके बाद सबसे अच्छा मेटल पढ़ाया गया था सोडियम। तो अब एक बात समझ नहीं आ रही, अगर सबसे अच्छा मेटल में पोटेशियम पढ़ाया गया था और उसके बाद सोडियम पढ़ाया गया था, लेकिन आज तो हम पढ़ रहे हैं कि रुबिडियम, सीजियम और फ्रांशियम जो है वो ज्यादा अच्छे मेटल हैं। तो एक्चुअली अगर ऐसा है तो फिर पोटेशियम, सोडियम के ऊपर भी तो रुबिडियम, उसके ऊपर भी तो सीजियम और उसके ऊपर भी तो फ्रांशियम आना चाहिए, तो वो क्यों नहीं आता? तो आंसर है, जब हम लोगों ने ये रिएक्टिविटी सीरीज पढ़ी थी फर्स्ट चैप्टर में, तब हमने वो वाले मेटल्स रिएक्टिविटी सीरीज में डाले जो हमारे आसपास हमें दिखते हैं। आप में से कितने बच्चों ने अपनी लाइफ में लाइव अपने, अपने सामने आंखों के, अपने हाथों में टेस्ट ट्यूब में फ्रांशियम या सीजियम या रुबिडियम देखा है? तो जहां तक मुझे लगता है आप में से किसी ने भी नहीं देखा होगा। अ, हो सकता है एक आध ने किसी एक जगह पे एक्सीडेंटली देख लिया, पर्पसली तो कोई, कोई, कोई सवाल ही पैदा नहीं होता यार। क्यों देखोगे आप फ्रांशियम, क्यों देखोगे आप सीजियम? हाँ, यूट्यूब पे, वीडियोस में, फोटोज में, गूगल पे तो वो अलग बात है, लेकिन लाइव आपको फ्रांशियम देखने को क्यों मिलेगा? आप टेंथ क्लास में हो, अभी बड़े हो जाओगे, कुछ मान लो इस फील्ड में जाओगे मेटल्स की एक्सट्रैक्शन की, किसी भी, किसी भी फील्ड में जाते हो जहां इनकी जरूरत है तो शायद देखने को मिले ना। लेकिन हमारी सीबीएसई की पढ़ाई या हमारे बोर्ड्स की पढ़ाई या हमारे एटलीस्ट ट्वेल्थ तक आपको फ्रांशियम, सीजियम और रुबिडियम क्यों देखने को मिलेंगे बेटा? आप में से बहुत सारे बच्चों ने तो हो सकता है पोटेशियम भी ना देखा हो, सोडियम लगभग शायद सभी ने देखा होगा, लैब्स में होता है, इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट होते हैं, बट आप में से बहुत सारे बच्चों ने तो पोटेशियम भी नहीं देखा होगा। पोटेशियम के कंपाउंड्स की बात नहीं कर रहा, प्योर पोटेशियम मेटल की बात कर रहा हूं। तो फिर यार रुबिडियम, सीजियम और फ्रांशियम तो भूल जाओ। हम में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने जीवन में इन्हें बिना देखे मर जाएंगे। मैंने भी आज तक फ्रांशियम, सीजियम और रुबिडियम को नहीं देखा है। तो हम में से ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो बिना देखे ही इन्हें मर जाएंगे। हम में से क्या बेटा, दुनिया के 95 या उससे भी ज्यादा बोलो एक्चुअली परसेंट लोग इसे जीवन में कभी देख ही नहीं पाएंगे, बिकॉज काम ही नहीं है ना इनका। एट प्रेजेंट की मैं बात कर रहा हूं। अब जब ये मेटल्स हमारे आसपास देखने को ही नहीं मिलेंगे यार, तो फिर इन्हें रिएक्टिविटी सीरीज में डालना क्यों? हमने वहां पे वो वाले मेटल डाले थे जिनकी हमें प्रैक्टिकल लाइफ में जरूरत पड़ेगी, जिनकी हम रिएक्शंस करने वाले हैं and all and all, that is why वहां पे नहीं डाला। बट नॉलेज के लिए बात कर लें तो पोटेशियम से हमने रिएक्टिविटी सीरीज में जब बात की तो ये बात याद रखें कि पोटेशियम से भी ज्यादा रिएक्टिव मेटल्स इस दुनिया में हैं, लेकिन वहां डाले नहीं थे। आज हमने सीख लिया है कि भाई पोटेशियम से भी ज्यादा रिएक्टिव रुबिडियम है, उससे भी ज्यादा रिएक्टिव सीजियम है और उससे भी ज्यादा रिएक्टिव बच्चों फ्रांशियम रहेगा। ठीक है, ठीक है।
इसके बाद अगेन यार इसे क्यों खींच रहे हैं हम, नॉन मेटेलिक करेक्टर ऊपर से नीचे आएगा। अब ऊपर से नीचे आने पे इलेक्ट्रॉन गेन करना मुश्किल हो रहा था, तो नॉन मेटेलिक करेक्टर जो है वो डिक्रीज हो जाएगा, क्योंकि ऊपर से नीचे आने पे, बिकॉज ऊपर से नीचे आने पे टेंडेंसी टू गेन इलेक्ट्रॉन भी तो डिक्रीज हो रही थी, जिसकी वजह से बच्चों क्या नॉन मेटेलिक करेक्टर भी डिक्रीज होता चला जाएगा। ओके, मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, इसका मतलब अगर हम बात करें तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव नॉन मेटल फ्लोरीन हो गया, क्योंकि ऊपर से नीचे रिएक्टिविटी कम हो रही है। और अगर हम आयोडीन तक की बात करें तो सबसे ज्यादा कम रिएक्टिव इनमें, इनमें नॉन मेटल कौन हुआ, आयोडीन। तो ऊपर से नीचे आने पे नॉन मेटेलिक करेक्टर जो है वो कम होता है, लेकिन मेटेलिक करेक्टर बढ़ता है। और उसी के हिसाब से बच्चों बात आती है रिएक्टिविटी की। अब हमने जब लेफ्ट टू राइट बात कर रहे थे तो हम रिएक्टिविटी को हमने पढ़ा था on the basis of valency, कि भाई जितनी कम वैलेंसी उतनी रिएक्टिविटी ज्यादा। लेकिन यहां तो अगर हम टॉप टू बॉटम बात कर रहे हैं तो यहां तो सबकी वैलेंसी सेम ही है, तो वैलेंसी के रिस्पेक्ट से बात करें तो सबकी रिएक्टिविटी सेम है। लेकिन ये भी तो आपको देखना है कि ऊपर से नीचे आने पे अगर हम लोग मेटल वाले ग्रुप में खड़े हैं, किसी मेटालिक ग्रुप में खड़े हैं, जैसे कि ग्रुप वन, ग्रुप टू, अगर हम किसी मेटालिक ग्रुप में खड़े हैं तो बात अलग होगी, और अगर हम किसी नॉन मेटालिक ग्रुप में खड़े हैं जैसे कि ग्रुप नंबर, अ, 17, ग्रुप नंबर 16, तो क्या होगा, क्योंकि ऊपर से नीचे आने पे वैलेंसी तो सेम है, ठीक है ना। अब अगर हम किसी नॉन मेटालिक ग्रुप में, तो अभी बात की हमने यार कि नॉन, अगर हम किसी मेटालिक ग्रुप में, पहले मेटल की बात कर लेते हैं, सॉरी, अगर हम किसी मेटालिक ग्रुप में तो ऊपर से नीचे आने पे मेटल अच्छा हो रहा है, मेटल आसानी से इलेक्ट्रॉन दे रहा है, तो वो ज्यादा रिएक्टिव होगा ना। शायद आपको पता है कि यार लिथियम से बहुत ज्यादा रिएक्टिव सोडियम है, इसलिए इसको हम कैरोसिन ऑयल में डुबा कर रखते थे, इवन पोटेशियम को भी कैरोसिन ऑयल में डुबाते थे। बेटा आपको शायद अब पता चल जाए या पता चल गया या पहले से पता हो कि यार रुबिडियम और सीजियम और फ्रांशियम इनसे भी ज्यादा रिएक्टिव है यार, इनसे भी ज्यादा रिएक्टिव है। अगर मान लो सोडियम को हम ऐसे बाहर रख रहे हैं और विद इन कुछ मिनट्स या रिएक्ट हो रहा है, तो वहीं पर रुबिडियम, सीजियम, फ्रांशियम विद इन कुछ सेकेंड्स हो जाएंगे, क्योंकि ये ज्यादा रिएक्टिव है। ऊपर से नीचे आने पे इलेक्ट्रॉन देना और आसान हो रहा है, इलेक्ट्रॉन देना और आसान हो रहा है तो मेटालिक कैरेक्टर बढ़ रहा है, ये लोग आसानी से इलेक्ट्रॉन दे देंगे तो ज्यादा रिएक्टिव हो गए ना। तो इसका मतलब ये है कि मेटा-, अगर मैं किसी मेटालिक ग्रुप में हूं तो ऊपर से नीचे आने पे रिएक्टिविटी बढ़ेगी। वैलेंसी के रिस्पेक्ट से देखें तो सेम रहेगी, लेकिन मेटल्स और नॉन मेटल्स के रिस्पेक्ट, रिस्पेक्ट से देखें तो अलग है। तो मेटालिक ग्रुप में अगर ऊपर से नीचे आ रहे हैं तो रिएक्टिविटी इंक्रीज हो रही है। मतलब अगर आपसे कोई पूछे कि ज़्यादा रिएक्टिव कौन है, ऊपर वाला या नीचे वाला, तो आपको पहले ये पता होना चाहिए कि आप जिस ग्रुप में खड़े हो वो मेटल्स का ग्रुप है या नॉन मेटल्स का है। अगर आपको नहीं पता तो ये क्वेश्चन नहीं आएगा, इसका आंसर आप नहीं दे सकते। मान लो मैं आपको बोलता हूं एक ग्रुप है एक्स, एक ग्रुप है एक्स, उसमें ए है, बी है, सी है, बताओ ज्यादा रिएक्टिव कौन है? तो हमें नहीं पता इसका आंसर, क्योंकि हमें यही नहीं पता कि हम मेटल्स में खड़े हैं नॉन मेटल्स में। लेकिन अगर मैं बोल दूं ये ग्रुप नंबर सेकंड है, तो हमें पता है कि सेकंड में अल्कलाइन अर्थ मेटल्स होते हैं, यानी कि मेटल्स होते हैं, तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन हो जाएगा? फिर सी हो जाएगा। तो उस हिसाब से बात करनी है। मेटालिक ग्रुप में ऊपर से नीचे आने पे रिएक्टिविटी इंक्रीज होगी और नॉन मेटालिक ग्रुप में आप समझ ही गए होगे ऊपर से नीचे आने पे रिएक्टिविटी डिक्रीज होगी, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो है वो गेन करना मुश्किल हो रहा है। ठीक है जी, ठीक है। अगर यही ग्रुप नंबर 17 होता तो हम पूछते सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन है, तो आपको आंसर ए देना है, ऑटोमेटिकली ए देना है। ठीक है, ठीक है। एंड आखिरी काम, फिर कुछ क्वेश्चंस कर लेंगे एनसीईआरटी के हम लोग, ठीक है, कुछ क्वेश्चंस कर लेंगे। एक सेकेंड यार, एक सेकेंड सॉरी, हाँ कुछ क्वेश्चंस हम लोग फिर एनसीईआरटी के कर लेंगे, निपटा लेंगे बच्चों। लेकिन ये लास्ट टॉपिक हम लोग एक बार ही देख लेते हैं, which is nature of oxide. अब नेचर ऑफ ऑक्साइड जो है उसके बारे में भी हम लोगों ने याद होगा बात की थी कि जब हम मेटल्स की बात करते हैं, क्या ऐसा कहना ठीक है कि मैं दोबारा से याद दिला रहा हूं, बस बस आपको मैं याद दिला रहा हूं कि अगर हम लोग मेटल्स, कौन सा कलर है ये, व्हाट इज दिस, अगर मैं मेटल ऑक्साइड्स की बात करूं तो आपको याद होगा, याद दिला रहा हूं बस, कि वो बेसिक होते हैं और नॉन मेटल के जो ऑक्साइड्स होते हैं बच्चों वो एसिडिक होते हैं। नॉन मेटल्स के जो ऑक्साइड्स होते हैं वो एसिडिक होते हैं। अब यहाँ लेफ्ट टू राइट तो क्या था, आप मेटल से क्या बन रहे थे, नॉन मेटल, जिसकी वजह से ऑक्साइड्स हैं वो बेसिक से क्या हो रहे थे, एसिडिक। यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे अगर आप मेटल में हो तो मेटल ही रहोगे, तो यानी अगर आप बेसिक ऑक्साइड्स में खड़े हुए हो, यानी अगर आप खड़े हुए हो एक मेटालिक ग्रुप में, तो बस फर्क क्या होगा कि वो ऊपर से नीचे आने पे मोर बेसिक हो जाएगा, क्योंकि ऊपर से नीचे आने पे मेटालिक करेक्टर बढ़ेगा। जितना स्ट्रॉन्ग मेटल, हमने पढ़ा था एट्थ क्लास में, जितना स्ट्रॉन्ग मेटल उसका ऑक्साइड उतना ही ज़्यादा बेसिक होता है। और ऐसे ही अगर हम एसिडिक ऑक्साइड में तो ऊपर से नीचे आने पे लेस एसिडिक होगा, क्योंकि बेटा जितना स्ट्रॉन्ग नॉन मेटल होता है उसका बेस उतना ज़्यादा एसिडिक होता है, लेकिन ऊपर से नीचे आने पे हमने पढ़ा कि नॉन मेटेलिक करेक्टर कम हो रहा है, तो नॉन मेटल कमज़ोर होता चला जाएगा, जिसकी वजह से उसका ऑक्साइड भी लेस एसिडिक होता चला जाएगा। तो आई होप ये, ये सारे 1 2 ये 3 4 5 6 7 8 9 पॉइंट्स आपने ठीक लिखे हो, और अगर इसमें से एक दो भी गलत लिखे हुए हैं तो कोई टेंशन वाली बात नहीं, लेकिन हाँ 9 के 9 गलत हैं तो अब तो पढ़ना शुरू कर दो भाई, मेरी बात समझो। अगर 9 के 9 पॉइंट आप गलत दे रहे हो तो फिर अब क्या ही हो रहा है, ठीक है। सर वन शॉट ले आओ, सर पूरा कंप्लीट लेक्चर के लिए मतलब, और आप 9 के 9 पॉइंट गलत दे रहे हो या एटलीस्ट 8 गलत दे रहे हो या एटलीस्ट 7 गलत दे रहे हो, तो फिर क्या ही पढ़ रहे हो आप। तो मेरे हिसाब से <clears throat> इन 9 पॉइंट्स में से कम से कम आपके 8, जैसे ये वाला लास्ट वाला पॉइंट थोड़ा सा ट्रिकी है, बाकी सारे पॉइंट्स तो बहुत ही ईजी है यार।